तो दोस्तों फाइनली HSSC ने और NTA ने मिलकर नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला तय कर लिया है CET के लिए, क्योंकि CET के अंदर चार शिफ्टों में पेपर होगा तो उनका लेवल भी अलग-अलग होगा पेपर का, तो उनको जो है इक्वल नंबर लाने के लिए तो नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला अपनाना पड़ेगा। ठीक है, नॉर्मलाइजेशन क्या होता है बहुत सारे कैंडिडेट को नहीं पता। जैसे एक शिफ्ट में दोस्तों नॉर्मल स्कोर बन रहा है साठ और एक में बन रहा है पैंसठ, ठीक है, तो यानी कि इसको इसके इक्वल लाने के लिए, ठीक है, एक फार्मूला इस्तेमाल किया जाता है। इसमें ऐसा नहीं होता कि डायरेक्ट आपके पांच नंबर ये ऐड कर देंगे, ठीक है, ये अलग टाइप का फार्मूला है, इक्वी परसेंटाइल का फार्मूला दोस्तों, जिसके ऊपर haryana police का जो है खासकर चल रहा है मामला, उसी के ऊपर, नॉर्मलाइजेशन के ऊपर, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी दोस्तों ग्यारह पेज की पीडीएफ है। ये आपको जो है एक अनदर वीडियो में और अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा। और अभी एग्जाम से रिलेटेड जो आपका कल है, अभी लाइव आएंगे पाँच मिनट के बाद, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं रा स्कोर है, परसेंटाइल स्कोर में इसको चेंज करेंगे, ठीक है। परसेंटाइल स्कोर यानी कि जैसे मान लिया आपका रा स्कोर ये है एक सौ बानवे है, तो परसेंटाइल स्कोर निन्यानवे बन गई, दो सौ नंबर है तो सौ परसेंटाइल बन गई, यानी कि जिसके हाईएस्ट नंबर होंगे ना तो उसकी परसेंटाइल स्कोर जो है सौ माना जाएगा उसका, ठीक है, जो सबसे हाईएस्ट होगा। जैसे यहाँ पर एक सौ बानवे वाले के निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे है तो एक सौ अस्सी वाले के भी निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे है, और यहाँ पे अट्ठासी वाले के अट्ठासी पे आ गया है, ठीक है, अड़तालीस वाला चौहत्तर पे आ गया है और छः वाला यहाँ पे सत्ताईस पे आ गया है। तो इस तरह से परसेंटाइल स्कोर में जो है कन्वर्ट होगी चीज़। जैसे दूसरा रा स्कोर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर एक सौ चौरानवे स्कोर है तो इसमें परसेंटाइल स्कोर सौ बन गया, यहाँ पर चार है तो यहाँ पर कितना बन गया सत्ताईस पॉइंट। अगर हम इसकी मैच करें, अगर किसी को भी नंबर यहाँ पर इन्होंने कोई ऐसा नंबर दे नहीं रखा कि जो इसके साथ और इसके साथ मैच हो जाए, ठीक है, अट्ठासी छब्बीस ये नहीं दे रखा दोस्तों। ये मैं और एक अनदर वीडियो में जो है एक्सप्लेन आपको करूँगा कि आखिर ये फंडा है क्या, ठीक है। तो अभी बस मिलते हैं एक बार लाइव, और उसके बाद जो एग्जाम से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो लाइव में आपके साथ साझा की जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों।